तो आज की इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर 145 करेंगे Leetcode का binary tree postorder traversal. The question is that given the root of a binary tree, return the post order traversal of its nodes values. Okay, तो ये इजी लेवल का क्वेश्चन है। मैंने इन ऑर्डर का भी बनाया था, इन ऑर्डर traversal की वीडियो बनाई थी। अब मैं post order का यहाँ पे हम करेंगे आज हम। तो इस और इस क्वेश्चन में क्या करना है, सिंपली आपको एक ट्री दे रखा होगा, उसका आपको post order रिटर्न करना है, traversal रिटर्न करना है, postorder traversal. और postorder traversal रिटर्न करने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो लेफ्ट को रिटर्न करते हैं, फिर राइट चाइल्ड को रिटर्न करते हैं, फिर रूट को रिटर्न करते हैं। ठीक है, सिंपली ये तीन चीज़ याद रखनी है आपको post order में। और यही सिंपल मैंने कोड में भी यहाँ पे यही किया हुआ है। हमने एक सॉल्यूशन नाम का यहाँ पे वेक्टर बनाया हुआ है जिसमें हम रिटर्न करेंगे सॉल्यूशन को, जहाँ पे स्टोर होगा वो, ठीक है, उसको हम रिटर्न करेंगे सॉल्यूशन को ही, ठीक है। और हमने यहाँ पे post order के लिए यहाँ पे एक फंक्शन बनाया, फिर उसके बाद post order कैसे किया हुआ है, अगर रूट नल है तो रिटर्न कर देंगे। फिर हमने जैसा कि बताया मैंने, पहले लेफ्ट को रिटर्न करेंगे, फिर राइट को, फिर रूट वैल्यू को, ठीक है। तो सिंपली बस उतना ही करना था इस क्वेश्चन में, और कुछ नहीं है post order में। ऐसे ही हम प्री ऑर्डर भी पढ़ेंगे, उसमें भी जो तीन चीज़ होती हैं वो वो ही आपको रिमेंबर करनी होती है बस। तो ये सिंपल था क्वेश्चन postorder traversal. और आगे आने वाली वीडियोस में मैं मीडियम और हार्ड लेवल के क्वेश्चंस को भी कवर अप करूँगा, तो बने रहिए इस प्लेलिस्ट में। हम कुछ अच्छी एस जी शीट्स के क्वेश्चंस को भी आगे कवर करेंगे, आगे उनकी वीडियोस लाएंगे, ठीक है। तो आप प्लीज़ बने रहिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।